हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं turai ki sabji, जो कि हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाने वाले हैं, एकदम अलग तरीके से बनाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्जी बनने वाली है। तो इसको बनाने के लिए मैंने आधा किलो turai ले ली है। turai साफ़ सुथरी और ताज़ी हो तो ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी बनती है। तो इन्हें ले लेंगे और साफ़ कर लेंगे। उसके बाद दोनों तरफ के डंठल को काट देंगे और इन्हें छील लेंगे। तो सभी तुरइयों को इस तरह से छील कर ले लेंगे। उसके बाद एक बार फिर से धो लेंगे और अब इसे लंबे स्लाइस में काटेंगे। तो आज हम गोल स्लाइस में नहीं काटेंगे, इस तरह से लंबे लंबे स्लाइस में कई टुकड़े कर लें और एक से डेढ़ इंच के लंबे आकार में इसको काटें। तो सभी को इस तरह से लंबे लंबे स्लाइसेस में काट लेंगे। तो इससे देखने भी अच्छी लगेगी और बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनने वाली है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बिल्कुल अलग तरीके से बच्चे भी खाएंगे और बड़े भी खाएंगे। तो इसी तरह से काट कर सभी को ले लेंगे। तो अब हम सबको काट चुके हैं, इनको एक प्लेट के अंदर रख दें। अब इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि एक चम्मच धनिया पाउडर डाल लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल लिया है और स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। तो इस तरह से इसको बनाएंगे तो बहुत ही अलग तरीके से बनेगी और बहुत ही स्वादिष्ट। यहाँ पर मैंने बेसन लिया है, तो तीन चम्मच बेसन ले लेंगे। जो घर में खाने वाली चम्मच होती है उसी से हम तीन चम्मच बेसन डाल लेंगे। अगर बेसन साफ़ सुथरा ना हो तो उसे छान लें और इसे डालने के बाद हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इससे सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। तो सभी के ऊपर कोटिंग हो जाए मसालों की, इस तरह से मिलाते जाएंगे। और जब लगे कि अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं, सभी मसाले लग चुके हैं, मिल चुके हैं, तो बस अब इसको रख देते हैं। और अब हम कढ़ाई ले लेते हैं। इसे बिल्कुल भी रखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये पानी छोड़ देगी, इसीलिए तुरंत हम कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई के अंदर तेल को गर्म करेंगे दो बड़े चम्मच। उसके बाद मैंने साबुत धनिया लिया है। अगर आप इन मसालों को डालोगे तो बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्जी बनने वाली है। एक चम्मच धनिया और एक चम्मच जीरा। धनिया को छोटे-छोटे तोड़ लेंगे। उसके बाद हमने ये कोट की हुई turai को डाल देते हैं। तो कढ़ाई के अंदर डालेंगे और अब तेल के साथ चलाते हुए तेल में ही इसको कुछ देर के लिए भून लेंगे। तेल में इस तरह से भूनेंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट ये रेसिपी बनेगी। और फ्रेंड्स, इसके अंदर हमने लहसुन और प्याज, टमाटर का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, क्योंकि टमाटर भी इस टाइम बहुत ही महंगे हैं, सभी यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन लहसुन प्याज भी हमने इसमें नहीं डाला है। और इसके बाद चार हरी मिर्चें लंबे आकार में काटे हुए डाल देंगे। तो हमने इसको दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से भून लिया है। तो लगभग ये इसी तेल में भूनने के साथ ही पक जाती है। तो अब इसे चला लेंगे। इसके बाद जो प्लेट में बेसन और मसाले लगे हुए हैं उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको घोलने के बाद इसके अंदर डाल देंगे। इससे कोई भी चीज़ हमारी वेस्ट नहीं होती है। अब इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर पका लें। इतने ही टाइम में ये पककर बिल्कुल तैयार हो जाती है। ये तो बहुत ही जल्दी से ये सब्ज़ी बन जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही कम लागत में ये सब्ज़ी बनी है। हमने इसमें बहुत सी चीज़ें नहीं डाली हैं। तो ये देखिए कितनी स्वादिष्ट और बढ़िया सब्ज़ी बन चुकी है। अब इसके बाद हम इसमें एक चम्मच चाट मसाला पाउडर डाल देंगे।
यदि आपके पास चाट मसाला पाउडर ना हो तो इसके अंदर थोड़ा काला नमक और थोड़ा काली मिर्च पाउडर और अमचूर पाउडर ये मिक्स करके डाल दीजिए, या फिर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से डाल दीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। अब इसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ करें और बहुत ही अच्छी और स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार है, जिसे आप चपाती के साथ सर्व कर सकते हैं। तो इस तरह से बनाकर ज़रूर खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बनने वाली है। तो ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करें।